सिर्फ एक सिलेंडर से अपने ब्रांड का पाउच प्रिंट करवा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम यही बात करेंगे, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और घंटे वाला निशान दबा के ऑल वाला ऑप्शन ओके कर दीजिए ताकि इस तरह के दूसरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजीत। जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आपकी पाउच की डिज़ाइन के हिसाब से उसमें जितने कलर है उतने कलर के आपको सिलेंडर्स बनवाने पड़ेंगे, लेकिन आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरह सिर्फ एक सिलेंडर यूज़ करके आप अपने ब्रांड के नाम का पाउच प्रिंट करवा सकते हैं। दोस्तों मान लीजिए एक कंपनी है जो इस तरह के ड्राई फ्रूट या नमकीन के पाउच प्रिंट करती है, तो जो इनसे रेगुलर पाउच प्रिंट करवाते हैं वो अपना सिलेंडर इनके पास रख देते हैं। और जब आप इनसे पाउच प्रिंट करवाने जाते हैं और आप इनको ये कहते हैं कि भाई मेरा कम बजट है लेकिन मुझे अपने ब्रांड के नाम से ही पाउच प्रिंट करवाना है, तो ऐसे में आपको ये लोग बोलेंगे कि भाई आपके ब्रांड के नाम से पाउच तो प्रिंट कर देंगे लेकिन जो डिज़ाइन है वो हम खुद बनाएंगे। नहीं तो आप खुद इनको बोल सकते हैं कि भाई मुझे तो सिर्फ अपने ब्रांड के नाम से पाउच प्रिंट करवानी है, डिज़ाइन आप अपने हिसाब से तैयार कर लें। तब ऐसे में क्या करते हैं ये लोग, जिन्होंने इनके पास सिलेंडर रखे हुए हैं पाउच उनकी डिज़ाइन का ही बना देते हैं, लेकिन जहाँ पर ब्रांड का नाम होता है उस जगह पर आपके नाम से सिलेंडर बना के आपका ब्रांड प्रिंट कर देते हैं। लेकिन ऐसे में वो उन्हीं डिज़ाइन को सेलेक्ट करते हैं जिनका ब्रांड नेम और जो पीछे जो डिटेल एड्रेस वगैरह होती है वो सेम कलर का होता है। यदि ये दोनों अलग-अलग कलर के होंगे तो आपको भी दो अलग-अलग सिलेंडर बनवाने पड़ेंगे। ये तो हो गई सिंगल सिलेंडर की बात। अब बात करते हैं कि हम दो सिलेंडर से किस तरह तीन कलर के डिज़ाइन बना सकते हैं या तीन कलर के सिलेंडर से किस तरह पाँच या सात कलर की डिज़ाइनें बना सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा है ग्रीन कलर, तो ग्रीन कलर बहुत लोग जानते हैं कि कैसे बनता है। ग्रीन कलर दो कलर को मिक्स करके बनता है, जैसे येलो और ब्लू। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर, ये देखिए मैंने यहाँ पर पहले से ओवरलैप करके रखा हुआ था, अब मैं इनको हटाता हूँ तो देखिए येलो और ब्लू दो कलर है, लेकिन यहाँ पर तीसरा कलर भी दिख रहा है ग्रीन। तो आपके पास की डिज़ाइन ऐसी है जिसमें येलो, ब्लू और ग्रीन कलर है, तो आपको सिर्फ दो ही कलर के सिलेंडर बनाने पड़ेंगे, येलो और ब्लू के। और इसी तरह हम येलो के साथ रेड कलर मिलाते हैं तो हमको मिलता है ऑरेंज कलर, और रेड और ब्लू के साथ मिलाते हैं तो हमको मिलता है वायलेट कलर।
और तीनों कलर को मिला के हमको मिलेंगे सात कलर। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर देखिए रेड और ब्लू मिलाने से हो गया वायलेट, और येलो के साथ ब्लू मिलाते हैं तो ग्रीन, और रेड के साथ भी येलो को और ब्लू को मिलाते हैं तो ऊपर ये मिल जाता है थोड़ा मेहंदी टाइप का कलर, और रेड येलो मिलके ऑरेंज कलर हो जाता है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर देखिए सात कलर यहाँ पर बन जाते हैं। तो तीन कलर के सिलेंडर बनवा के आप सात कलर की डिज़ाइन तैयार करवा सकते हैं। अब बात करते हैं डार्क कलर की। आपको यदि डार्क कलर यूज़ करना है, जैसे ब्लैक कलर यूज़ करना है, तो किसी भी एक सिलेंडर को आप छोड़ सकते हैं। यहाँ पर देखिए ब्लैक के साथ रेड मिलाया तो ये कुछ चॉकलेटी टाइप का कलर हो गया, ब्राउन कलर हो गया। तो इस तरह भी आप ब्लैक के साथ दूसरे कलर मिला के देख सकते हैं और उस तरह आप तीन सिलेंडर में पाँच या सात कलर की डिज़ाइनें बनवा सकते हैं। ये देखिए मैं यहाँ पर ब्लैक के साथ अलग-अलग कलर मिला के दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए अलग-अलग कलर यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। तो इस तरह आप अपने कलर के हिसाब से डिज़ाइन बनवा सकते हैं। तो इस तरह हम वाइट कलर का भी यूज़ कर सकते हैं। वाइट कलर यूज़ करने पर ये देखिए रेड और वाइट मिलाते हैं तो पिंक कलर बन जाता है। तो इस तरह हम तीन सिलेंडर से सात कलर की डिज़ाइन बनवा सकते हैं। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक वाला बटन ज़रूर दबा दें, और जो मेरे चैनल पर नए आए हैं उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करके घंटे वाला निशान दबा के ऑल वाला ऑप्शन ओके कर दें, ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं तो उनका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। आपको इस तरह की फ्री स्केच बनवानी है तो मेरे आर्ट वाले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि प्रत्येक सप्ताह मैं अपने सब्सक्राइबर द्वारा भेजी गई फ़ोटो की पेंसिल स्केच बना के इस चैनल पे अपलोड करूंगा।